दैवीय शक्तियों से भरपूर नीम का इस्तेमाल करके व्यक्ति कुंडली में मंगल ग्रह, शनि ग्रह और केतु ग्रह के दोषों को कम कर सकता है। नीम में बहुत शक्ति होती है। नीम एक ऐसा वृक्ष, एक ऐसा पेड़ माना जाता है जो अगर आपके घर के आसपास मौजूद है तो आपके घर के आसपास किसी प्रकार की नकारात्मकता नहीं आ सकती। वास्तुशास्त्र में पेड़ पौधों का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। पेड़ पौधों से न केवल घर को खूबसूरत बनाने में मदद मिलती है, घर के वास्तु दोषों को भी दूर किया जा सकता है। लेकिन नीम की बात करें तो इसका पेड़ औषधीय गुणों से भरपूर होने के साथ साथ धार्मिक महत्व भी काफ़ी माना गया है। नीम का संबंध सीधा सीधा मंगल ग्रह से है। शनि और केतु ग्रह से भी इसका संबंध कहा गया है। इसलिए अगर घर के बाहर लगाना चाहते हैं तो दक्षिण दिशा की ओर लगाना चाहिए। इसके अलावा ज्योतिष में नीम की लकड़ी का भी बहुत अधिक महत्व है। इसका इस्तेमाल करके जातक कई तरह के दोषों से छुटकारा पा सकता है। आपको आज मैं नीम के ऐसे उपाय बताऊँगी जो ग्रह शांति तो देंगे ही देंगे, इसके साथ साथ आपके कई दोषों से आपको छुटकारा भी देंगे। इसलिए अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको देती हूँ बहुत सी जानकारी आपके ग्रह दोषों को दूर करने के लिए, वास्तु दोषों को दूर करने के लिए। इस चैनल पर आप देखते हैं बहुत से टोटके और उपाय। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी प्रकार से अपने लिए जानकारियाँ लेते रहिए। अब बात करते हैं नीम के पेड़ के बारे में। नीम के पेड़ की लकड़ियों से अगर हवन किया जाए तो शनि ग्रह शांत होते हैं। इसके साथ साथ केतु भी शांत होते हैं और मंगल का लाभ आपको मिलता है। इसलिए हो सके तो सप्ताह में एक बार नीम की लकड़ी का हवन अवश्य करना चाहिए। इससे दोनों ग्रह तो शांत होंगे ही, दोनों ग्रह के कुप्रभाव भी आपसे दूर रहेंगे और कहीं ना कहीं से आपको लाभ मिलता रहेगा। कुंडली में केतु ग्रह को शांत करने के लिए नीम की पत्तियों का रस निकालकर नहाने वाले जल में मिलाकर स्नान किया जाए तो इससे केतु ग्रह बिल्कुल शांत हो जाते हैं और केतु से संबंधित कोई समस्या आपको परेशान नहीं करती। इसलिए आपको ये उपाय अवश्य करके देखना चाहिए, आजमा कर देखना चाहिए। भगवान हनुमान को अगर आप प्रसन्न करना चाहते हैं तो भी नीम की पूजा का विशेष महत्व माना जाता है, क्योंकि नीम को मंगल ग्रह से भी जोड़ा गया है और हनुमान जी मंगल के आराध्य देव कहे गए हैं। इसलिए नीम की पूजा करने से भगवान हनुमान भी जल्द प्रसन्न होते हैं। इसलिए रोज़ाना जल भी ज़रूर नीम के पेड़ पर अर्पित करना चाहिए। अगर घर में या घर के आसपास बाहर नीम का पेड़ है तो बहुत अच्छी बात है। रोज़ाना उसे आप सींच सकते हैं, पानी दे सकते हैं या जल दे सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास नीम का पेड़ नहीं है तो आपको उसे अपनी ज़िंदगी में एक बार ज़रूर लगवाना चाहिए। इससे घर के आसपास का वातावरण सकारात्मक रहता है, हवा शुद्ध होती है और नीम के फ़ायदे आपको बहुत अच्छे तरीके से मिलते हैं। क्योंकि नीम के पेड़ को माँ दुर्गा का प्रतीक भी कहा गया है, इसलिए इसे नीमारी देवी भी कहते हैं। तो इसलिए और भी ज़्यादा लाभदायक हो जाता है इसका आपके घर के आसपास होना। पितृदोषों से मुक्ति के लिए भी नीम का बहुत अधिक महत्व है। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में पितृदोष है तो घर के दक्षिण या वायव्य कोण में, यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में नीम का पेड़ अवश्य लगवाएँ। ऐसा करने से पितृदोषों से मुक्ति मिलने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पितरों का आशीर्वाद आपके सर पर हमेशा बना रहेगा अगर आप इस प्रकार से नीम का पेड़ लगाते हैं। मंगलवार के दिन नीम के पेड़ की पूजा के साथ साथ शाम को इस पर जल भी चढ़ाएँ और चमेली के तेल का दीपक इसके नीचे प्रज्वलित करने से आपको मंगल का लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे। और इसके साथ साथ घर के आसपास कहीं भी नीम का पेड़ लगा है तो रोज़ाना हनुमान जी का ध्यान करते हुए उस पेड़ पर जल अर्पित करें। मान्यता है कि जो भी व्यक्ति इस प्रकार से नियमित रूप से पेड़ की पूजा करता है, नीम के पेड़ की पूजा करता है, मंगल उस पर बहुत ज़्यादा अच्छा प्रभाव डालते हैं, उनका कभी अमंगल नहीं हो सकता। साथ ही साथ कुंडली में मंगल के तमाम दोष भी दूर होते हैं। अगर आपकी कुंडली में शनि की महादशा चल रही हो तो नीम की लकड़ी की माला बनाकर धारण करें। इससे भी शनि की पीड़ा से मुक्ति मिलती है। साथ ही नीम के पेड़ की पूजा करने से, इसकी दातुन करने से भी शनि के दोषों से बहुत अच्छे से मुक्ति मिल जाती है। शनि शुभ फल देने लगते हैं। अगर केतु का प्रभाव बहुत ज़्यादा है और जीवन में बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, बिना बात से समस्याएँ पीछा नहीं छोड़ती, घर में झगड़े बढ़ने लगे हैं, पिता के साथ संबंध अच्छे नहीं रहते, तो ऐसे में केतु ग्रह को शांत करने के लिए नीम की पत्तियों का रस निकाल कर आपको रोज़ाना नहाने के पानी में भी डालना चाहिए और कुछ नीम की पत्तियों का रस ग्रहण भी करना चाहिए। ऐसा करने से केतु के समस्त दोषों का नाश होता है। जिन जातकों का जन्म उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में हुआ हो या किसी मनुष्य की मकर या कुंभ राशि है, उन्हें नीम का पेड़ जरूर लगाना चाहिए। इन दोनों राशियों के लोगों को नीम का पेड़ बहुत फलदायी माना गया है। तो अगर आप में से किसी की भी ये राशि है या इस नक्षत्र में आप पैदा हुए हैं तो अपनी प्रगति के लिए, मान सम्मान के लिए, समस्याओं का अंत के लिए नीम का पेड़ ज़िंदगी में एक बार ज़रूर लगाएँ। वैसे तो नीम का पेड़ लगाना बहुत ही शुभ रहता है, कोई भी व्यक्ति लगा सकता है। आप इसे कहीं भी लगा सकते हैं, घर के बाहर भी या सड़क पर भी, सड़क के नज़दीक कहीं भी नीम के पेड़ को लगा सकते हैं। इससे वातावरण भी शुद्ध रहता है। मंगल की दिशा दक्षिण मानी गई है। नीम का पेड़ मंगल की स्थिति को तय करता है, मंगल शुभ असर देगा या नहीं देगा। दक्षिण दिशा में नीम का पेड़, बड़ा सा वृक्ष अगर आप लगाते हैं, यदि दक्षिणामुखी मकान के सामने के द्वार पर ये पेड़ लगा हो तो बहुत ही तरक्की देता है। इसलिए इस पेड़ को आपको ज़रूर लगाना चाहिए। घर के आसपास भी लगा सकते हैं। दक्षिणामुखी घर के लोग जो हैं वो अपने घर के दक्षिण दिशा में लगाएँ तो लाभ मिलता है। इस पेड़ से पूजा की जाए, इसकी लकड़ी को जलाया जाए तो भी लाभ मिलता है।
इस पेड़ को नहाने के पानी में डाला जाए तो भी लाभ मिलता है। तो कितने सारे फ़ायदे हैं इसके। इसके साथ साथ इसका औषधीय महत्व तो है ही है, इसलिए नीम के पेड़ की सेवा करनी चाहिए। नीम के पेड़ को लगाने से भी पुण्य की प्राप्ति होती है और कितने सारे ग्रह शांत हो जाते हैं। एक साथ आपको लाभ मिलना शुरू हो जाता है। एक साथ सभी तरह की सकारात्मकता आपके आसपास आपको नज़र आती है। ऐसा लगता है जैसे नकारात्मकता बिल्कुल चली गई है। नीम की दातुन करने से दांत साफ होते हैं। नीम की औषधियाँ ग्रहण करने से खून साफ होता है। नीम के बहुत अद्भुत लाभ आज मैंने आपको बताए हैं, तो आप भी इन उपायों को आजमा कर देखें और नीम के ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लेने की कोशिश करें। जितना हो सके नीम के पेड़ लगाएं, वातावरण को भी शुद्ध करें, अपने घर के आसपास के वातावरण को भी शुद्ध करें और घर को भी शुद्ध तरह से रखें। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। आपका इसे देखने के लिए धन्यवाद।